सो हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूपी की टॉप 20 न्यूज में आये जानते हैं उत्तर प्रदेश की 20 महत्पुर खबरे योगी सरकार ने अपने बजट में कई सारे आयलान किये हैं जिसमें सिस्रमिकों के बच्चों को भी कई सारा लाब मिलेगा वही पियम मोधी सरकार ने भी बच्चों के एड्मीशन के लिए नया नियम जारी कर दिया है यानि अगर आप अपने बच्चे का एड्मीशन करवाने जा रहे हैं अप्रैल महीने से तो पहले आप इस नियम को जान लिजे वही पर फ्री गैस लेंडर तो मिलेगा ही लेकिन रासन की सुविदाओं को लेकर भी सरकार ने नए फैसले लिए हैं कासिव इस्तोनात को लेकर भी एक बड़ा अपडेट सामने आ गया है पाकिस्तान में पीयम मंत्री वगएर आप सेलरी नहीं लेंगे क्या कारान है इसको भी जानेगे आईए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश की ये 20 महातपुर्ध खबरे जो बेहत खास हैं तो अंतर तक बने रहिएगा चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तो बात कले पहले रासन योजना की तो आपको 28 फरवरी तक इसी फरवरी में दो बार रासन मिलना है यानि फरवरी में 17 तारिक तक तो आपको जन्वरी का रासन दिया गया है लेकिन 28 फर्वरी तक आपको फर्वरी महीने का रासन दिया जा रहा है जिसमें गेहू चावल होगा लेकिन ये जो चावल आपको मिलना है ये 45 चावल है इसका मतलब ये होता है कि इसमें विटामिन B12 वगेरा मिला है और बहुत सारी लोग इसको सोच रहे हैं कि इसमें प्ला इतना हो क्योंकि आपको तादे सुल्तान पूरु हुआ, सीता पूरु हुआ, लक्नव हुआ, भंदईया हुआ, इन सभी जगों पर लोग सोच रहे हैं कि इसमें प्लास्टिक चावल मिलाए गया है, तो ऐसा नहीं है, इसमें 45 चावल है जो आपको मिल ला है, गेहु चावल म या फिर आपको रासन कम देता है, और सक्त कारवाई अब इस पे होने वाली है, क्योंकि बस इस नंबर पे आपको एक बार फोन करना होगा, केद्ध सरकार ने बड़ा ब्रेट दिया है, रासन कार्ट की मतलब से गरीबों को फ्री रासन मिलना है, जिसका पैसा सरकार दे रह मतलब कि अगर आपकी रासन में 5 लोग है, तो 25 किलो की जगा पे 20 किलो देंगे, 22 किलो देंगे, कटवती करते हैं रासन की, अगर ऐसा वो करते हैं तो आप उनकी सिकायत दर्च करा सकते हैं, क्योंकि केंद्ध सरकार की तरफ से देजबर में 80 करोर जरूत मंदों को मुफ्त रासन मिलना है, मगर अब इसमें कोई रासन कटोधी करता है, या आना कानी करता है, तो आप इस वेबसाइट को देख सकते हैं, इसमें आपको सिकायत करनी होगी, nfst.gov.in पर जाकर, वहीं पर दोस्तों हम आपको टोल फ्री नंबर वगरा भी दिखा रहे हैं, जिसमें हर र 2023 में स्रमिकों के विकास के लिए योगी सरकार ने बजट पेस किया है, इसमें कई सारी घोशना हैं की हैं, जो आपको पता होनी चाहिए, दरसल दोस्तों मात्रित तुसिसु एम बाली का मदद योजना के अंतरगत, पंजीकरिक महिला स्रमिक के सल्टगत, प्रसों की दसा मे राज़सु मंडल में एक हजार बालक बालिकाओं के लिए कक्षा 6 से 12 तक के अध्यान है तू, अटल आवासी विद्याले निर्मार धीन रहेगा, यानि कि इसमें आप अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं, स्रमिकों के बच्चे एक बेहतर स्कूल में पढ़ेंगे, वही लड़की पैदा होने पर एक मुस्त रुपए 20 हजार रुपए दिया जाएगा, वही लड़की पैदा होने पर इस स्थिती में 25 हजार रुपए बता और सवाधी जमा जो 18 वर्स के लिए होगा, भुक्तान किया जाएगा, अचा में पर आपको ये दिहान देना है कि केंदर सरकार की कलास एक में ultimate के लिए उम्र फिक्स करने की तैयारी कर रही है, राज लोको जारी कर दिया गया है दिशा निर्देश, कलास एक मेंoton के लिए बच्चों की नियूनतम आयू फिक्स कर दी गई है, केंदर ने राजी ओर के इंसासी प्रदेस경 में कहा है, छे वर्स हो, नियुन्तम उम्र आप बता दे इससे पहले अगर आपका बच्चा छे साल से कम है तो आप उसका एडमीशन क्लास एक में कराने जा रहे हैं तो यह ख़बर आपके लिए बेहद इंपोर्टेंट है किन्द सरकार ने राज्यों को यह निर्देश दिया है कि कक्षा एक से एडम प्रदेशों में एक समान व्यवस्थान नहीं है दरसल दोस्तों कुछ राज्यों में नियुन्तम आयू 5 साल है तो कुछ राज्यों में नियुन्तम आयू 6 साल है जिसमें कक्षा एक एडमीशन के लिए बच्चों की नियुन्तम आयू 5 साल है वह उत्तर प्रदेश महराश् चुका है जिसमें अब आपको free gas cylinder मिलेगा इसी होली से पहले अगर आप free gas cylinder का इंदजार कर रहे हैं तो आपका इंदजार समाप्त हुआ है क्योंकि CM योग्यादितनाद ने budget पेस करते हुए कहा कि एक ऐसा एलान कर रहे हैं जिसने की गरीबों को उजुला गैस धार को करने जा रहे है इसके लिए 3047 करोण 48 लाक रुपए का budget प्राउधान किया गया है यानि 8 मार्च को हो ली है उससे पहले आप gas cylinder उजुला वाला बुक कर ले अगर आप उजुला के लाभारती हैं तब ही आपको ये gas cylinder मिलेगा आपको पैसे से gas cylinder बुक करना होगा और उसका प 2020 के तहत किये गए सौंदरी करण को बनाये रखने के लिए 23 परवरी से 1 मार्च 2023 तक एक सप्ता तक आगरा और लखनो की सहर में थूकना मना है अभियान चलाये जाएगा सोच भारत मिसन नगरी द्वारा संचालिती से अभियान की तहर नगर निगम आगरा और लखनो में कि परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं लाखों ब्यार्थियों के लिए खुसकबरी दी है क्योंकि मुख्यमंतियों अग्याद इतना ते एक बड़ा फैसला लिया है जिसमें PCS मुख्य परिक्षा से वैकलफिक विश्यकी अनिवारिता खत्म कर दी गई है अच्छा इसके साथ ही अगर आप कासी विस्वनाद में बाबा की आर्थी करने जा रहे हैं तो आपको बस थोड़ा सा महेंगा पड़ेगा क्योंकि भक्तों की मंगला आर्थी पांस रुपए देने होंगे और बाकी आर्थी के लिए 120 रुपए की व्रिधी हो गई है अगर आप एक HDFC खाता धारक है और FD पर निवेज करना चाते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा ब्याज मिलने वाला है क्योंकि HDFC ने FD पर ब्याज बढ़ा दिया है जिसमें 29 दिन तक के लिए ब्याज दर में आपको 3% यानि आम नागरिकों को और 3.50 वरिष नागरिकों को ब्याज मिलेगा और कुल्विला के देखा जाए तो 5 साल से 10 साल तक के लिए 7.75 पर सेंट का वरिष नागरिकों को ब्याज मिलेगा तो कुल विलाकर आप यहाँ पे पूरा FD rate देख सकते हैं वहीं दोस्तों बारा भासाओं में IPL का रोमांच आप देख पाएंगे मुकाबले के दोरान कैमरा एंगल बदलने की भी सुविदाब मिलेगी हर मैच पर खर्च होगा 2GB का डेटा और अब आप इसको GIO Cinema पर फ्री में देख पाएंगे 4K में देख पाएंगे अगर आप GIO का रिचार्ज कराते हैं GIO का सब्स्क्रिप्सन है अगर आपके पास GIO कस्यम है तो अब आप पूरा IPL फ्री में देख पाएंगे तो आपके दादे इंटरनेट पर पूरा टूरर्मेंट आप फ्री में देख पाएंगे BCCI ने इस बार IPL फ्री में दिखाने के लिए GIO Cinema को परमीसन दे दी है यानि दोस्तो 4K यानि Ultra HD क्वाल्टी में देखने के लिए मैच को अब पैसा खर्च जादा नहीं करना होगा क्योंकि बहुत सारे GIO यूजर होते हैं जो रिचार्ज कराते हैं तो GIO Cinema का सब्स्रिप्शन आलरेडी मिल जाता है इस बज़ा से अब आप फ्री में IPL मैच देख पाएंगे और इसके लिए लगबग 2GB का इंटरनेट आपका खत्म होगा तो चलिए जा लेते हैं गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में क्योंकि सोना चांदी फिर से महंगा हो गया है जानि ये 22 कैरेड गोल्ड का क्या रेट है दरसल दोस्तों सोने और चांदी की कीमतों में आज उठाल देखने को मिला है IBJ1 के रिपोर्ट के मताबि मंगलवार की तुल्ला में आज यानि 22 फरवरी और 23 फरवरी को सोना चांदी महंगा होता दिख रहा है क्या है सोने चांदी के भाव आप इसमें देख सकते हैं अचा कंगना रनाउत की तारीफ पर एंडी टीवी से बोले जावे दक्तर कहा उसके बारे में भूल जाये गीतकार और कवी जावे दक्तर ने पाकिस्तान के सरजमी पर खड़े होकर उनी को बड़ी नसीहत दीती जिसका वीडियो सोसल मीडिया पर खोब वाइरल हुआ और इस वीडियो वाइरल पे कंगना रनाउत ने जावे दक्तर के तारीफ की थी और ट्वीट किया था इसी को लेकर गीतकार का रियक्सन सामने आया है दरसल हाल ही में एंडी टीवी ने जावे दक्तर से खाद बात सीद में उनसे कंगना के ट्वीट को लेकर रियक्सन मांगा था उन्होंने कहा तक यह महत्पूर्ण रियक्षन है आप इस पे क्या अपना रियक्षन देना चाते हैं तो गीतकार बोले सोचिए मत मैं कंगना को महत्पूर्ण नहीं मानता वा उनकी महत्पूर्ण टिपनिक कैसे हो सकती है उनके बारे में भूल जाएए अच्छा इसके साथ यह पाकिस्तान के पी-म या मंत्री अब नहीं ले पाएंगे सेलरी क्योंकि सहबाज सरी बोले है बिजली पानी गैस का बिल खुद भरे ताकत और फोज पर खामोसी जताई है आपको उतादे दोस्तों महज तीन अरब डॉलर के फॉरें रिजर्व यानि डिपॉजिट के साथ दीवालिया होने के कगार पर खड़े पाकिस्तान को बचाने की आखरी कोसिस सुरू हो गई है प्रदान मंत्री ने बो द्वार रात सरकारी खर्च में जबर दस कटोथी से जुड़े एहम ऐलान कर दिये हैं उन्होंने कहा मैं और मेरी कैबिनेट बाक में कटोथी की अपील की गई है वाई यूपी में अब पार अब तेजी से उपर की ओर बढ़ने लगा है दरसल दोस्तो मौसम के तेज बदलाओ के बीच मौसम वैग्यानिकों का अनुमान है कि इस बार मार्च महीने में तापमान 40 डिगरी तक जा सकता है इस बार अधिक त लगातार बढ़ने लगा है पारा और वही पर ये भी बताया जा रहा है कि अपरेल माई तक लगबख 50 डिगरी तक तापमान जा सकता है सो दोस्तो ये कुछ अपडेट है जो आपके साथ सेर किया गया है आई होप आपको ये पसंद आया होगा ऐसी जानकरी ऐसे अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नई अपडेट में नई जानकरी के साथ धनिवाद